हेलो नमस्कार अतीसी दिली की तीसरी महिला मुखमंत्री बनने वाली है तो चलिए इसके बारे में हम लोग अधिक जनकारी ले लेते हैं अतीसी 21 सितंबर को लेगी दिली CM पद की सपत LG ने राष्ट पती को भेजा प्रस्ताव PTI ने सुत्रों के हावाले से बताया है कि दिली के उपराजपैल B.K. सकसेना ने बुधवार को अरबिंद के जिर्वाल का इस्थिपा राष्ट पती द्रोपती मुर्मु को सौफ दिया यानि आज बुधवार यानि आज के जरिवाल का इस्तिफा राष्ट पती द्रोपती मुर्बन को सौफ दिया गया है PTI के मुताबिक उन्होंने 21 सितंबर को 30 के मुखमंत्री पत की सफ़ा दिलाने की तारीख प्रस्तावित की है गौर तलब है कि अर्विंद के जवाल ने मुखमंत्री पत से मंगलवार को स्थिफा दे दिया था अब हम लोग देखते हैं कि अब तक भारत में कितनी महिला मुखमंत्रियों ने मुखमंत्री पत का भार समभाला है तो चलिए देख लेते हैं पिन्दर कौरपंजाब भी सीम रही हैं मामता मयावती, राबरी देभी, सुसमा सोराज, सीला दिख्छित, उमा भारती, बसुंधरा राजे, मामता बरनरजी, वह महबुबा मुक्ती भी सीम रही हैं, अब तीसी दीली की तीसरी महिला मुखमंत्री होंगी अब ये हम लोग जान लेते हैं कि अटीसी को ही क्यों चुना गया है और भी लोगों को चुना जा सकता था लेकिन अटीसी को ही क्यों चुना गया क्यों अटीसी को ही चुना गया दीली का मुख मंद्री अटीसी को दीली का आगला मुख मंद्री चुना गया है माना ज़रा है कि अर्भीन के जिर्वाल और मनीश स्विधिया के जेल जाने के बाद उन्होंने पार्टी का मोर्चा अरची तरह संभाला था इसलिए उन्हें यह जिम्दारी दी गई है यह दिली सरकार के मंत्रियों में एक लोती महिला है और पार्टी के सबसे सिक्षित नेताओं में सामिल है यानि इन्होंने अपने इनके कर्म का फल मिला है और बिन के जिवार और मनीश स्विधिया के जेल जाने पार्टी का मोर्चा अच्छी तरह से संभाला है और यह दिली सरकार के मंत्रियों में एक लोती महिला है इसके लिए भी इनको मिला है उसके बाद अब हमों देख लेते हैं कि जो अतीसी हैं उनके पती कौन है कौन है दिली की भावी सीम अतीसी के पती दिली के भावी मुखमंत्री अतीसी के पती का नाम परवीन सिंग है और वह एक रिसर्चर यों एजूकेटर है ये हैं दिली के भावी मुखमंत्री के पती अतीसी के दिली की भावी सी एम अतीसी ने आठाड़े बर्स पहले वरानेसी के परवीन सीन से की थी साधी दिली के भावी मुखमंत्री अतीसी का उत्तर प्रदेश के वरानेसी से गहरान आता है अगनोंने 2006 में वारानेसी के लंका में रहने वाले सोसल वरकर परवीन सी से साधी की थी और उनका परिवार आज भी वहीं रहता है समा सेवा का दुरान दुनों की मुलकात हुई थी दिली के मुख मंत्री और बिंद के जिवाल के इस्तिपे के बाद 30 सीम बनेंगी धन्यबाद